दोस्तों आप शभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चैनल टेज सूरज दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो वी 25 प्रो फोन में इंकमिंग काल पर बॉर्डर लाइट शेटिंग कैसे यान करें जी हां दोस्तों अगर आप भी वीवो वी 25 प्र उसके बाद आप फ्रोडर लाइट शेटिंग कैसे यान करें तो गाइच आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फॉन की शेटिंग को आंकरना होगा आप टोडा इसको लब करोगे आपको यहां पर देखें नीचि मिल जाएगा दिया इंबिभे और डायनेमिक एक्ट वाले आफ्टन पर क्लिक करना उसके बाद आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा आपको वह पर शेकर नमबर मिल जाएगा एंबनेट लाइट इफेक्ट का अपसन आप उस पर क्लिक कर देजिएगा आपको फेस्ट नमबर मिलेगा One Screen Display का option, आपको वापे जो disable रहेगा, आपको उसे on कर देना है, जब आप उसे on करोगे, तो आपको कुछ इस प्रकार का interface open हो जाएगा, तो आप देख सकते हो, आपको यहापे incoming call और notification का option है, तो guys, आप incoming call वाले option को जब on करोगे, तो आपको देखें, यहापे मिल जाएगा, live light effect for incoming call, guys, आप इस पर click करना, आप देख सकते हो, आपकी जो है incoming call जब आएगी, तो आपकी border light कुछ इस प्रकार से होगी, तो guys, आपको यहापे कुछ step है, आप इससे देख सकते हो, और अपने phone में use कर सकते हो, आपको इस पर click करके, आपको जो भी apply करना है, आप वहाँ से apply कर सकते हो, आप उस पर click करना, और उसके बाद आपको जो border light आप देख सकते हो, आपकी incoming call जब आएगी, तो आपकी border light कुछ इस प्रकार से जलेगी, और यहापे आपको देखे second number का है color, आप यहाँ से color को भी change कर सकते हो, आपको जिस प्रकार का color चाहिए, आप यहाँ से use क कर सकते हो, तो guys आपको यहाँ से apply कर देना है, उसके बाद आप देख सकते हो, यह हमारा apply हो गया है, आपको आजाना बैक, उसके बाद आपको देखे यहाँ पर है notification का option, आप notification को on कर देना, आपको यहाँ पर भी मिल जाएगा light effect for notification, आप इस पर click करना, और वही same system आपको य color और उसका background आप यहाँ से use कर सकते हो, तो guys आपको जो भी color आपको पसंद हो, आप उस पर click करके आप यहाँ से apply कर दीजीगा, तो चलिए हमाते बैक, और आपको देखे यहाँ पर notification apps का option है, आप जिस apps के notification पर color border light का use करना चाहते हो, आप वहाँ से on कर सकते हो, जिस notification के border light आपको नई पसंद हो, आप उसे यहाँ से off कर सकते हो, अगर आप भी Vivo V25 Pro phone में incoming call पर border light setting on करना चाहते हो, तो आप इस प्रकार कर सकते हो, I hope guys आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, तो like और चैनल को subscribe जरूर करें, मिलते हैं फिर किसी दिन, next topic, next video, तब तक के लिए bye, take a year कर दिन, next topic, next topic.